Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, engine oil के ऊपर में ये पांचवा वीडियो है। शुरू के चार वीडियो में मैंने Engine Oil के अलग अलग टॉपिक को कवर किया है। सारे वीडियोस का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आप अपने bike, scooter, car या फिर किसी दूसरी भी गाड़ी में जितना रिकमेंडेड Engine Oil डालना है, अगर आप उससे ज़्यादा Engine Oil डाल देते हो तो उससे क्या प्रॉब्लम होगा, वो क्या symptoms है, वो क्या लक्षण है जिससे आपको ये मालूम चलेगा कि आपके गाड़ी में ज़्यादा Engine Oil डाला गया है। अगर ज़्यादा Engine Oil चला जाए तो उससे आपके गाड़ी के इंजन के जो पार्ट्स है उन्हें क्या-क्या नुकसान होगा, और अगर Engine Oil ज़्यादा हो तो उस टाइम पे आपको क्या करना चाहिए। इन सारे ही पॉइंट्स के ऊपर में आगे इस वीडियो में हम बात करेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। अब फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं ये क्लियर कर दूं कि हर एक अलग-अलग गाड़ी में जो गाड़ी की मैन्युफैक्चरिंग कंपनी होती है वो अलग-अलग Engine Oil की क्वांटिटी रिकमेंड करती है। जैसे कि एग्जांपल के लिए मैं आपको बताऊं कि जो T V S Apache R T R two hundred four V ये जो motorcycle है, इसमें कंपनी रिकमेंड करती है कि आपको जो जनरल सर्विसिंग होता है, जो जनरल ऑयल का चेंज होता है, उस टाइम बारह सौ एम एल यानी कि वन पॉइंट टू लीटर जो Engine Oil है उसे डालना है। वहीं दूसरी तरफ जो रॉयल इनफील्ड इंटरसेप्टर 650 ये जो bike है, यहाँ पे कंपनी रिकमेंड करती है कि 3.1 लीटर मोबिल यानी कि जो Engine Oil है उसे डालना चाहिए। इसी तरह से हर एक गाड़ी का अलग-अलग होता है। लेकिन अगर गलती से आप खुद चेंज कर रहे हो या सर्विस सेंटर या फिर लोकल गैरेज कहीं पे आप चेंज करवा रहे हैं Engine Oil और ज़्यादा Engine Oil चला जाए या डाल दिया जाए, उससे क्या होगा मैं आपको पहले ये समझाता हूँ कि देखिए, सबसे पहले मैं आपको टेक्निकल समझाता हूँ क्या होता है। देखिए, अगर ज़्यादा Engine Oil होगा तो क्या होगा कि जो आपके गाड़ी का जो इंजन का जो क्रैंक शाफ्ट है, ये जो क्रैंक शाफ्ट है ये Engine Oil में सबमर्ज्ड हो जाएगा, या आसान लफ्जों में कहें तो ज़्यादा Engine Oil यहाँ पे इकट्ठा हो जाएगा, ठीक है। और Engine Oil ज़्यादा होने से ये भी नुकसान होता है कि ये जो Engine Oil है वो जो एयर इंटेक सिस्टम है उसे भी इफेक्ट करता है, और ज़्यादा एयर, ज़्यादा जो हवा होता है वो इंजन के चैम्बर के अंदर में आ जाता है। अब जब ये एयर और ऑयल आपस में मिक्स हो जाता है, ठीक है, उसी टाइम पे आप अपने गाड़ी के इंजन को स्टार्ट करते हो और ये जो क्रैंक शाफ्ट है ये घूमने लगता है। अब इस क्रैंक शाफ्ट के रोटेशन की वजह से क्या होता है कि जो एयर और ऑयल का मिक्स हुआ हुआ जो Engine Oil है वो फोमी हो जाता है, वो फोम में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। आसान लफ्ज़ों में क्या है तो Engine Oil जो है वो झाग बन जाता है, और जैसे ही Engine Oil फोम में ट्रांसफॉर्म होता है तो उस Engine Oil का, जिसे बहुत से लोग मोबिल भी कहते हैं, तो Engine Oil का जो एफिशिएंसी है वो बहुत ही कम हो जाता है। Engine Oil जो इंजन का जितना भी रनिंग पार्ट्स है उसे ठीक से लुब्रिकेट नहीं कर पाता है, क्लीन नहीं कर पाता है, फ्रिक्शन बढ़ जाता है और बहुत सारे प्रॉब्लम अराइज होने लगते हैं।
अब सबसे पहले हम लोग symptoms की बात करते हैं, ठीक है, कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपने तो मान लीजिए सर्विस सेंटर में या लोकल गैरेज में आपने खुद के सामने तो चेंज नहीं कराया, या आपने चेंज भी खुद के सामने कराया तो आपको पता ही नहीं था कि कितना Engine Oil डालना चाहिए और ज़्यादा डाला गया, तो symptoms क्या है, वो क्या लक्षण है। सबसे पहला पॉइंट है वो है बैड इंजन का परफॉर्मेंस। मैं आपको बताता हूं कि अगर सबसे पहला पॉइंट तो आपको कि आपको आपके इंजन से ज़्यादा नॉर्मल से ज़्यादा नॉइज़ सुनाई दे, नॉर्मल से ज़्यादा आवाज़ आने लगे, और ये आवाज़ तब आता है जो इंजन के मूविंग पार्ट्स हैं इनका आपस में फ्रिक्शन होता है, आपस में टकराते हैं तो ज़्यादा आवाज़ आए, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट कि अगर आपको एक्सेलेरेटर लेने में प्रॉब्लम हो। तीसरा पॉइंट ये है कि अगर आपकी गाड़ी चलते चलते रुक जाए या आप गाड़ी को स्लो करो तो रुक जाए या इंजन से मिस फायर का आवाज़ आए। चौथा पॉइंट ये है कि इंजन ज़्यादा ओवर हीट होने लगे। तो ये अगर ये सारे पॉइंट्स आपको दिखाई दे, मैं आपको ये भी क्लियर कर दूं कि ऐसा बिल्कुल नहीं है कि ये जो चार पॉइंट मैंने आपको बताया ये सिर्फ Engine Oil ज़्यादा होने से ही होता है, बहुत सारे और भी रीज़न होते हैं इन सारे प्रॉब्लम्स के, और इनके ऊपर में मैंने वीडियो बनाया हुआ है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। लेकिन इन सारे प्रॉब्लम्स के अराइज होने का, प्रॉब्लम खड़ा होने का बहुत हद तक एक वजह Engine Oil का एक्सेस अमाउंट में इंजन में जाना भी होता है। दूसरा सिम्टम ये जो आपको दिखाई देगा या महसूस होगा वो है the burning of engine oil. अगर आपको इंजन के कंपार्टमेंट, इंजन या फिर जो आपका एग्जॉस्ट है, जो साइलेंसर है, वहाँ से Engine Oil के जलने का, बर्निंग का स्मेल आए, बर्निंग का महक आए, तो आप समझ सकते हो कि आपका जो है गाड़ी में Engine Oil ज़्यादा है। इसके साथ ही अगर जो एग्जॉस्ट है, जो साइलेंसर है, वहाँ से आपको ब्लू स्मोक, नीले रंग का धुआं दिखाई दे, तो ये भी ज़्यादा Engine Oil डालने के वजह से होता है। एक और सिम्टम है जिससे आप जान सकते हो उस लक्षण से, वो है ऑयल का लीकेज। अब देखिए, ज़्यादा ऑयल हो जाता है तो उससे क्या होता है कि जो ऑयल सील है वो कट जाता है या वहाँ से लीक हो जाता है Engine Oil. आप चाहे इंजन रनिंग में हो या गाड़ी खड़ी भी हो, उस टाइम पे भी आपको लीकेज दिखाई देगा। तो अगर ऑयल का लीक है तो कहीं ना कहीं जो ऑयल का लीक है वो Engine Oil जो है वो ज़्यादा होने से भी होता है। फ्रेंड्स, अब हम लोग बात करते हैं कि अगर आपको ये पता ही नहीं चले कि आपके गाड़ी में Engine Oil जो है वो ज़्यादा डाला गया है, या फिर आपको पता तो है लेकिन आप उस चीज़ को इग्नोर कर रहे हो, तो उसके क्या-क्या Consequences होने वाले हैं, उससे क्या-क्या नुकसान होने वाला है, हम लोग इस चीज़ की बात करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है इंजन डैमेज और फेलियर। देखिए, जब Engine Oil फोमी हो जाता है तो उसका एफिशिएंसी कम हो जाता है, जिसके वजह से जो फ्रिक्शन है वो पार्ट्स का वो बढ़ जाता है, और जिस वजह से क्या होता है कि पार्ट्स का वेयर एंड टीयर ज़्यादा होने लगता है, पार्ट्स ज़्यादा घिसने लगते हैं, पार्ट्स का फेलियर हो जाता है और अल्टीमेटली इंजन डैमेज या इंजन का फेलियर हो सकता है।
दूसरा पॉइंट है वो है कि फ्लक्चुएटिंग ऑयल प्रेशर। मैं आपको बता दूं कि जो फोमी Engine Oil होता है, जो झाग वाला Engine Oil होता है, उसमें क्या होता है कि जो एयर का लेवल होता है, जो हवा का मात्रा होता है, वो ज़्यादा होता है। और इस वजह से क्या होता है कि जो इंजन के पाइप्स हो गए या जो हमारा रॉड्स वगैरह आप बोल सकते हो, रॉड्स हो गए, उन सबको क्या होता है, उनको नुकसान होता है। या तो ये बेंड कर सकते हैं या तो ये फिर फट सकते हैं, ये फट तक सकते हैं। यहाँ तक कि अगर फ्लक्चुएशन होगा ऑयल प्रेशर का तो उससे क्या होता है कि इंजन को ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ता है, ज़्यादा एफर्ट इंजन लगाएगा तो ज़्यादा वेयर एंड टेयर भी होता है। तीसरा पॉइंट इंपॉर्टेंट ये है कि ग्रीसी स्पार्क प्लग। अब फोमी Engine Oil होने से, ज़्यादा Engine Oil होने से क्या होता है कि ऑयल का लीकेज होता है और जो स्पार्क प्लग है आपका वो आप देखोगे कि ज़्यादा जल्दी जल्दी ख़राब होगा, उसमें ज़्यादा जल्दी कार्बन आ जाएगा या फिर उसमें गंदगी वगैरह आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। अगला पॉइंट है वो है क्लॉग्ड कैटालिटिक कन्वर्टर। मैं आपको बता दूं कि जो कैटालिटिक कन्वर्टर होता है वो इंजन का ऑलमोस्ट सबसे ज़्यादा महंगा पार्ट्स में से एक होता है और अगर एक्सेसिव Engine Oil होगा तो वो Engine Oil कहीं ना कहीं क्या करता है, क्लॉग्ड जो हमारा कैटालिटिक कन्वर्टर है उसको क्लॉग कर देता है, उसे जाम कर देता है। कैटालिटिक कन्वर्टर सही से काम नहीं कर पाता और अल्टीमेटली जो आपका इंजन का एग्जॉस्ट सिस्टम है वो भी सही से काम नहीं कर पाता है। अगला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है सेडिमेंट एंड जो हमारा डेब्रिस का बिल्डअप। मैं आपको बता दूं कि जो फोमी Engine Oil होता है वो हीट को, जो हमारा इंजन का टेम्परेचर बढ़ गया, जो इंजन में गर्मी आ गया है, गर्म जो इंजन है, उस हीट को सही से डिसिपेट नहीं कर पाता है। और उस वजह से क्या होता है कि जैसे जैसे इंजन का रनिंग होते जाता है तो जो गंदगी है या जो मेटल का आपस में टकराने की वजह से जो डेब्रीज वगैरह है, ठीक है, जो भी पार्ट्स वगैरह है, जो कण वगैरह है, उससे वो सही से जो लुब्रिकेटिंग ऑयल है, जो Engine Oil है, वो उसे सही से क्लीन नहीं कर पाता है, वो ज़्यादा जमा होते जाता है डेब्रीज वगैरह, सेडिमेंट्स वगैरह। और अल्टीमेटली क्या होता है कि ये भी वजह बनता है आपके इंजन का पार्ट्स का फेलियर का। एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है एयर फिल्टर और ऑयल सील को भी डैमेज करता है बहुत हद तक। अगर एक्सेसिव Engine Oil होगा तो आप चेक करोगे कि जो आपका एयर फिल्टर है वहाँ पे आपको एक मॉइस्चर सा दिखाई देगा, वेट हो जाएगा, वो गीला टाइप का आपको दिखाई देगा एयर फिल्टर। और ऑयल सील के बारे में मैंने आपको पहले ही बताया कि ऑयल सील कट जाते हैं अगर ऑयल का प्रेशर ज़्यादा हो, और जो कि Engine Oil ज़्यादा होने की वजह से भी होता है। तो ये सारे Consequences आपको देखने को मिलेंगे अगर Engine Oil आपका ज़्यादा होगा। अब मैं आपको बता दूं कि सबसे बेस्ट तरीका है आपको पता करने का, आपको पता चल जाए कि Engine Oil ज़्यादा है तो जो डिपस्टिक आता है, ठीक है, Engine Oil का जो कैप होता है वहाँ पे जो डिपस्टिक होता है वहाँ पे अगर आप गौर करोगे तो एक मैक्सिमम और एक मिनिमम का लेवल होता है। इन जनरल Engine Oil को इन दोनों के बीच में होना चाहिए और मैक्सिमम के आसपास होना चाहिए।
लेकिन अगर आप Engine Oil को चेक करो अपना या मैकेनिक से भी चेक कराओ और जो मैक्सिमम का लेवल है उससे ज़्यादा आपको दिखाई दे Engine Oil, आप समझ जाओ कि ज़्यादा Engine Oil है तो आप क्या करो, उसे ड्रेन कर लो, उसे थोड़ा सा कम कर लो। और अगर आप खुद से नहीं कर सकते हो तो आप मैकेनिक से करवा लो, उन लोगों को आइडिया होता है कि किस तरह से उसे कम करना है। मैं आपको यहाँ पे ये भी क्लियर कर दूं कि Engine Oil ज़्यादा कम हो जाए, जो मैक्सिमम और मिनिमम का जो लेवल है उससे मिनिमम से और कम हो जाए अगर आप गलती से, तो ये भी नुकसानदायक होता है। कम Engine Oil भी, कम मोबिल भी नहीं होना चाहिए। और अगर मोबिल पूरी तरह से नहीं हो तब तो इंजन सीज होने का पूरा चांस होता है, इंजन सीज ही हो जाता है। तो फ्रेंड्स ये सारे प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलेंगे अगर आपके गाड़ी में जो Engine Oil है उसका मात्रा जितना रिकमेंडेड है उससे ज़्यादा हो जाएगा। वैसे अगर आप ये जानना चाहते हो कि आपको गाड़ी में कितने किलोमीटर चलाने के बाद Engine Oil को चेंज करना चाहिए, कितने CC के गाड़ी में कौन सा Engine Oil डालना चाहिए, इसके अलावा जो Engine Oil का ग्रेड होता है जैसे कि टेन डब्ल्यू थर्टी या फाइव डब्ल्यू फिफ्टी या टेन डब्ल्यू फोर्टी, तो इन ग्रेड्स का क्या मतलब होता है। और एक और पॉइंट है कि जैसे जैसे आप Engine Oil को यूज़ करते जाते हो तो Engine Oil का जो कलर है वो चेंज होते रहता है, तो उन रंग जो चेंज हो रहा है उसका क्या मतलब होता है, इन सारे के ऊपर मैंने वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है। मैं उन सारे ही वीडियोस का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उन वीडियोस को जरूर से देखें। आपका Engine Oil से रिलेटेड जो नॉलेज है वो बहुत ही बेहतर हो जाएगा। और अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.